Hello everyone, welcome back to my channel. देखिए, इस वीडियो में हम बात करेंगे UPSSSC pre exam 2021। जैसा कि आपको पता है कि आपके स्टेट में पीईटी टेस्ट लागू हो चुका है। कैसे फॉर्म फिल करना है, क्या सिलेबस रहेगा, नेगेटिव मार्किंग आएगी टेस्ट में या नहीं, कब से कब तक आपको आवेदन करने हैं और कैसे आपको साइट पे विजिट करना है, किस तरह से आपको फॉर्म फिल करना है। In this video we will discuss the whole process. First of all हम देखेंगे जो ये भाई नोटिस आया है इसके बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले आप यहाँ देख सकते हैं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग विज्ञापन संख्या एक परीक्षा 2021 पीईटी मतलब preliminary eligibility test, pre eligibility test भी कह सकते हैं। ऑनलाइन करने की जो आपकी तिथि स्टार्ट है 25/5 से स्टार्ट हो जाएगी। जमा करने की भी तिथि यही है और सबमिट करने की जो आपकी डेट है वो है 21/6/2021। अगर आप कोई संशोधन मतलब कोई गलत हो गई है उसे एडिट करना चाहते हैं, कोई मिस्टेक हो गई तो 28 तारीख रहेगी लास्ट डेट। ये आपका यहाँ पे दिया हुआ है। इस विज्ञापन के सापेक्ष आवेदन और फीस जमा करने की जो तिथि है 21/6/2021 है। इसके बाद आपकी फ़ीस जो है वो यहाँ पर स्वीकार नहीं की जाएगी। आवेदक अपने आवेदन का प्रिंट आउट तब तक नहीं निकाल सकेगा जब तक उसने अपनी फ़ीस का जो समायोजन है बैंक द्वारा नहीं किया हो। ये सारा देख लीजिए, ये आपका नोटिस है और कैसे भाई करना है आपको, ये डेट दे रखी है, इसकी अनिवार्यता क्या है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की परिधि में आने वाले विभिन्न विभागों के विभिन्न पदों पर चयन हेतु इच्छुक समस्त अभ्यर्थियों द्वारा प्रारंभिक अर्हता परीक्षा में प्रतिभाग किया जाना अनिवार्य है। इससे पहले हरियाणा स्टेट ये लागू कर चुका है, वहाँ पे सीईटी नाम से इसको जाना गया है। ठीक है, यहाँ पर क्या होगा कि आपके जो ग्रुप सी की जो पोस्ट है उनके लिए ये प्री एग्ज़ाम होगा। ठीक है, पहले आपको यहाँ पे इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना होगा। आयोग की परिधि में आने वाले अगर पदों की बात करें तो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग अधिनियम 2014 की धारा 2 में लिखा हुआ है कि ख से निम्न समूह और ग के समस्त सीधी भर्ती वाले पदों के संबंध में जिसके अंतर्गत सचिवालय के सेक्रेटरी के भी पद आते हैं और राज्य सरकार द्वारा स्थापित या नियंत्रित किसी बोर्ड या निगम या किसी अन्य कानूनी निकाय में समस्त ग के पदों पर जो ग्रुप सी के जो पोस्ट है उन पर भी लागू होंगे। ये सारा यहाँ पे दे रखा है, तो ये आप पढ़ लीजिएगा, प्लीज़ ये आप पढ़ लीजिएगा। मैं आपको दिखा देती हूँ कि आपको कैसे यहाँ से फिल करना है। उससे पहले हम बात कर लेते हैं एक बार आपके सिलेबस की। यहाँ पर क्या सिलेबस रहेगा।
ये सारा दिया हुआ है भाई, ये आपके पीईटी पद के लिए है। यहाँ पर जो आपका पेपर होगा वो होगा हंड्रेड मार्क्स का, दो घंटे का आपका टाइम होगा यहाँ पे। इसमें आपकी इंडियन हिस्ट्री आएगी पाँच नंबर की सिर्फ, और इसमें ये टॉपिक वाइज दिए हुए हैं कौन कौन से टॉपिक आएंगे, ये कुछ आपके टॉपिक रहेंगे। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन इंडियन नेशनल मूवमेंट के पाँच क्वेश्चन आएंगे। ज्योग्राफी से आपके भूगोल से पाँच क्वेश्चन आएंगे। इंडियन इकोनॉमी से आपके फाइव क्वेश्चन आएंगे। उसके बाद आपका Indian constitution and the public administration पाँच क्वेश्चन, जनरल साइंस के पाँच क्वेश्चन जिसमें एक फिजिक्स केमिस्ट्री बायो तीनों इंक्लूड हैं। एलिमेंट्री अर्थमेटिक के आपके फाइव क्वेश्चन, जनरल हिंदी के फाइव क्वेश्चन, आपके यहाँ पर जो इंग्लिश है जनरल इंग्लिश जिसमें इंग्लिश ग्रामर और आपके पैसेजेस या कॉम्प्रिहेंशन पैसेज आएंगे पाँच नंबर, और रीजनिंग एंड लॉजिक के आपके फाइव क्वेश्चन। बात करें करंट अफेयर की तो टेन मार्क्स का यहाँ पर रहेगा वेटेज, और जनरल अवेयरनेस के आपके टेन क्वेश्चन यहाँ पे आएंगे। अपठित हिंदी गद्यांश का विवेचन और विश्लेषण दो गद्यांश आएंगे और एक पाँच नंबर का होगा तो दस नंबर का ये हो गया। ग्राफ की व्याख्या और विश्लेषण पाँच नंबर का एक क्वेश्चन दस नंबर का ये हो गया। तालिका की व्याख्या और विश्लेषण ये भी दो क्वेश्चन एक पाँच नंबर का क्वेश्चन है। बात की जाए यहाँ पर भाई नेगेटिव मार्किंग की, सबसे पहले एक से नौ पर अंकित शैक्षणिक विषयों से संबंधित प्रश्नों की कठिनाई का जो डिफिकल्टी लेवल रहेगा वो रहेगा आपका एनसीईआरटी द्वारा निर्धारित सीनियर सेकेंडरी स्तर का, मतलब टेंथ प्लस टू लेवल का। परीक्षा का प्रकार सेकेंडरी या सीनियर सेकेंडरी, सेकेंडरी या सीनियर सेकेंडरी टेंथ नाइन टेंथ से लेकर इलेवन ट्वेल्थ तक का इंक्लूड कर देंगे। परीक्षा का प्रकार आपका ऑब्जेक्टिव टाइप होगा और मल्टीपल टाइप होगा। एक बटा चार की कटौती की जाएगी, it means आपका यहाँ पर जीरो पॉइंट टू फाइव का नेगेटिव मार्किंग रहने वाला है। Now we will discuss how to apply for the PET test, ठीक है, प्री एलिजिबिलिटी टेस्ट। यहाँ पर कैंडिडेट्स को एडवाइस किया जाता है कि सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पे एंटर करना है और यहाँ पे जो आपका एडवर्टीजमेंट है उसको अच्छे से एक बार रीड करना है। आयोग की कमीशन की वेबसाइट को ओपन करें, उसके बाद ऑल नोटिफिकेशन एडवर्टीज़ का लिंक क्लिक करने पे पर आपको व्यू एडवर्टीजमेंट और यूज़र नोट इंस्ट्रक्शंस के दो लिंक खुलेंगे। अगर आपको व्यू एडवर्टीजमेंट करेंगे तो इससे आप पूरा एडवर्टीजमेंट देख पाएंगे और ऑनलाइन फॉर्म भरने हेतु अपना जो यूज़र इंस्ट्रक्शंस को पढ़ना होगा। अप्लाई बटन पे क्लिक करना है और उसके बाद आपका कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन यहाँ पर क्लिक करना होगा। इसको पांच भागों में डिवाइड किया गया है। सबसे पहले कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन, उसके बाद आपके फ़ोटो और सिग्नेचर यहाँ पे अपलोड होंगे। उसके बाद जो भी फॉर्म का लाइक डिस्क्रिप्शन होता है, name, father name, date of birth, जो आपकी एसेंशियल क्वालिफिकेशंस हैं। फिर आपका आता है फ़ी पेमेंट और सबमिशन का, फिर आपका आता है प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म का। कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन की बात करें तो यहाँ पर अभ्यर्थी कैंडिडेट को अपने से जो रिलेटेड सारी इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस, इंस्ट्रक्शंस नहीं सॉरी इन्फॉर्मेशन आपको फिल करनी होगी।
हर फील्ड के लिए सूचना भरने हेतु स्पष्ट निर्देश दिए गए हैं, वो पढ़ लें और उसके बाद ही आवेदन पत्र भरें। रजिस्ट्रेशन के पेज पर कैंडिडेट्स को अपनी सारी personal information like name, father's name, आपका रेजिडेंशियल, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपका जेंडर, आपकी मैरिटल स्टेटस, आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस। उसके बाद वेबसाइट वेब पेज पर नीचे की ओर एंटर वेरिफिकेशन कोड लिखा होगा और उसके बाद आपको सबमिट बटन को क्लिक कर देना है। फॉर्म सबमिट होते ही आपको दूसरे पेज पर जाना है और रजिस्ट्रेशन स्लिप आपको यहाँ पे दिखाई देगी, जिसमें 11 डिजिट का आपका रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे होगा। अभ्यर्थी इसकी प्रति मुद्रित अवश्य कर ले, जिसका उपयोग भावी कार्य हेतु किया जाएगा। यदि किसी कारण से आपके कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन के समय अगर प्रिंट नहीं कर पाया तो वो बाद में भी यहाँ पर वेबसाइट के एप्लीकेंट सेगमेंट के अंतर्गत नो योर स्टेटस पर जाकर क्लिक करके प्रिंट डुप्लीकेट रजिस्ट्रेशन स्लिप आप यहाँ पे क्लिक करके आप अपना स्लिप प्रिंट करा सकते हैं। फ़ोटो आपके कैसे होने चाहिए भाई? चेहरे का जो फ़ोटो है वो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, ना तो ज़्यादा चमक होनी चाहिए शाइनिंग, ना ही ज़्यादा डार्कनेस होनी चाहिए। आपका जो चिन पार्ट है उससे लेकर हेड पार्ट तक साफ दिखता हो, चेहरे के दोनों मतलब बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। चश्मा पहनने की स्थिति में आंखें साफ दिखनी चाहिए, आपका शीशा कलर नहीं होना चाहिए। और ये सारी चीज़ें एक बार पढ़ लीजिएगा। ये फ़ोटो का साइज़ दिया हुआ है। उसके बाद फॉर्म के शेष विवरण का भरा जाना, ये भी देख लीजिएगा। उसके बाद डिक्लेरेशन दी होंगी, इसको अच्छे से एक बार रीड करके येस का ऑप्शन चूज़ करना है। और उसके बाद आपको अभ्यर्थीगण द्वारा आवेदन के समय पूर्णिया समस्त स्तंभों की जो पूरी प्रविष्टियों को प्रीव्यू पेस्ट पर, मतलब अगर आपको प्रीव्यू करना है भाई अच्छे से भरा गया है तो वो भी कर सकते हैं और बैक बटन को क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप यहाँ से सेटिस्फाइड हो कि मेरा सब कुछ सही है तो सबमिट का ऑप्शन यहाँ पे क्लिक करिए, आपका अंतिम रूप से यहाँ पर संप्रेषित हो जाएगा। अगर आपने कैटेगरी गलत भर दी है तो इसमें शुल्क जमा कराने के पहले ही अपनी कैटेगरी में चेंज कर सकते हैं। अगर भाई फीस कट गई है तो कैटेगरी में चेंज नहीं होगा। फीस का जो आप पेमेंट है और सबमिशन है एप्लीकेशन फॉर्म की, तो वो आपको इस पर नीचे की बाई तरफ प्रिंट और दाहिनी ओर proceed to download and print the application form button को क्लिक करके फॉर्म को अंतिम मतलब लास्ट स्टेज पे जाके सबमिशन करना और प्रिंट आउट भी यहाँ से निकलवा सकते हैं। एसबीआई का ई चालान डाउनलोड कर किसी भी शाखा में जाकर निर्धारित शुल्क का भुगतान करना होगा। शुल्क का भुगतान करने के बाद अभ्यर्थी अपने एप्लीकेंट सेगमेंट के अंतर्गत update your transaction ID by double verification mode के साथ अपना ये अलग से कर सकते हैं। ये सारा आपका रहेगा। और फीस जमा करने की जो अंतिम डेट है वो अट्ठाईस बता दी, सॉरी इक्कीस बता दी है।
उसके बाद वही ये आपका एसबीआई के द्वारा ही किया जाएगा, ठीक है। Sorry, credit card, debit card, internet banking या एसबीआई के ई चालान द्वारा आप यहाँ पे कर सकते हैं। फॉर्म का प्रिंट आउट आप यहाँ पे ले सकते हैं। अगर आपसे कोई गलती हो गई है तो उसके बाद अभ्यर्थी मॉडिफाई सबमिटेड एप्लीकेशन पर क्लिक कर अपनी सारा यहाँ पर जो एक्सप्लेनेशन भरनी है उसके उपरांत जब लॉगिन करेगा तो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और आपका ईमेल पर एक ओटीपी आएगा। इस ओटीपी की सहायता से आपका भरा हुआ फॉर्म खुल जाएगा और कैंडिडेट अपने फॉर्म के किसी भी फील्ड में यहाँ पर एडिटिंग कर सकता है, परंतु वह अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर भाई उसमें संशोधन, अगर आपने मोबाइल नंबर वही वाला देना जो आप अगले आने वाले टाइम में एक्टिव रखेंगे। एक ही बार यहाँ पे एडिटिंग हो सकती है, उसके बाद बाद नहीं। अंतिम तिथि के बाद एक सप्ताह तक ही अनुमान्य होगा और ये अंतिम तिथि है। ये कुछ आपके इंस्ट्रक्शंस हैं इम्पोर्टेंट, तो ऐसे आपको यहाँ पे फॉर्म फिल करना होगा। अगर आपको अभी आ, मतलब बिल्कुल ही साइट पे जाके ही करना है तो भाई आपके पास सारी, मैं एक बार बता दूंगी, वो वीडियो अलग से बना देंगे क्योंकि ये वीडियो काफ़ी लंबा होने वाला है। So guys, if you like this video please like it and share it to others also, and please if you are new member on my channel you can subscribe my channel for the further information regarding this. And thank you so much, thank you for watching.